बिना परमिशन के वीडियोज़ ना बनाएं इस किताब पर, वरना आपका चैनल और वीडियो दोनों ही डिलीट हो सकते।
सो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। अब तक के वीडियो में हमने चैप्टर सेवन ख़त्म कर दिया हुआ था और आज से हम चैप्टर एट स्टार्ट करेंगे। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि कोई भी वीडियो जो भी आपके पास आए तो वो सबसे पहले आपके पास आए और आपसे मिस ना हो पाए। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जो पीछे से सीरीज चलती आ रही है वीडियोज़ की वो आप ज़रूर देख लें ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, वरना फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर, चैप्टर एट, अभिनय की तैयारी, पांचवा भाग, तुरंत डायलॉग कैसे याद करें, मेमोराइज योर डायलॉग इफेक्टिवली। पांचवें क्रम में आती है डायलॉग को याद करने की बारी। यह मेथड भी बहुत मैजिकल है। अगर आपने इसको गहराई से समझा और प्रैक्टिस किया तो आप बड़े से बड़े डायलॉग बहुत कम देर में प्रभावी तरीके से अपनी परफॉर्मेंस का आनंद लेते हुए कर पाएंगे। इस मेथड का सबसे बड़ा और ज़रूरी नियम है कि याद नहीं करना है। हाँ, पढ़कर अजीब लगा होगा कि क्योंकि डायलॉग याद करना होता है, लेकिन इस मेथड का सबसे बड़ा गुण यही है कि याद नहीं करना है, याद हो जाना परिणाम है। इस मेथड को बेहतर और गहराई से समझने के लिए मैं आपसे एक सवाल करता हूं कि आपने अपने जीवन में सबसे पहले क्या याद किया था, तो आपके दिमाग में कुछ इस तरह के जवाब आएंगे। यहाँ सर बहुत अच्छा बात बता रहे हैं कि हमें डायलॉग याद नहीं करना है, उसे फील करना है, मतलब उसे महसूस करना है, उसे समझना है, उस कैरेक्टर में जाना है, ताकि हम उस डायलॉग को याद ना करें। उस टाइम जब हम लोग वो सीन कर रहे हो तो ऐसा नहीं लगना चाहिए कि हम डायलॉग याद करके बोल रहे हैं, ठीक है। तो और यहाँ पे सर ने एक सवाल पूछा है कि सबसे पहले अपने जीवन में आपने क्या याद किया था, तो आपके दिमाग में क्या आ रहा है? आप अपने कमेंट बॉक्स में यहाँ पे नीचे में बता सकते हैं कि आपने सबसे पहले अपने जीवन में क्या याद किया था सबसे पहले, ठीक है। आप कमेंट करके बताइए यहाँ पे। माँ, बिल्कुल नहीं, यह सिर्फ एक शब्द था, पहचान थी, आपको माँ की जरूरत थी और उसकी पहचान थी, शब्द माँ। बस बाकी सभी चीज़ें जो आपने याद की वह भी आपकी ज़रूरत की चीज़ें थीं और उसकी पहचान के शब्द आपने सुनकर दोहराकर याद कर लिए थे, जैसे मम्मी, पानी, ताता या और कुछ। अब आप सोचेंगे ए बी सी डी, यहाँ ताता लिखा हुआ है, आई थिंक ये ताता नहीं होना चाहिए, ये टाटा होना चाहिए, टाटा बाय बाय वाला टाटा, ओके। अब आप सोचेंगे ए बी सी डी क ख ग, बिल्कुल नहीं, इससे भी पहले हमने बाल कविताएं, राइम्स, पोएम्स याद की थी। और सबसे अचरज की बात यह है कि आपने बाल कविताएं यानी पोएम्स कभी भी याद नहीं की थी, पढ़कर तो बिल्कुल भी नहीं। और सिर्फ आपने नहीं, दुनिया में सभी बच्चों ने बचपन में सबसे पहले बाल कविताएं ही याद की थी। सभी बच्चों का पोएम उनके माता-पिता या टीचर ने याद करवाई थी। कैसे? हमारे टीचर ने या माँ-बाप ने हमें परफॉर्म करके दिखाया, हमें अच्छा लगा, हमारा इंटरेस्ट जागा, हमारा उन शब्दों से इमोशनल कनेक्शन हुआ, इसलिए वह हमें अच्छा लगा और हमने आनंद लेते हुए अनजाने में उसे परफॉर्म करना शुरू कर दिया और पता ही नहीं चला कि कब वह पोएम याद हो गई। सबसे आश्चर्य की बात तो यह है कि इतना गजब और अच्छा याद हुआ कि 15-20 सालों बाद भी वह हमें अच्छे से याद है। सही बात है, ये सर का कहना सही है। जैसे कि हमने बचपन में पोएम याद किया था, मछली जल की रानी है, आप, आप सबको याद होगा, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ डर जाएगी, बाहर निकालो मर जाएगी। तो इस पोएम को हमने इतने अच्छे तरीके से याद किया, मतलब याद क्या किया, हमारे माता पिता ने हमें समझाया, हमारे जो टीचर थे उन्होंने हमें ये बताया, इसके बारे में बताया, इस पोएम के बारे में, और हमने हमें अच्छा लगा क्योंकि वो करके दिखाते थे ना, परफॉर्म करके, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, एक एक आ, क्या बोलते हैं, रिदम के साथ वो बताते थे ना, लाइक हाथ लग, हाथ लगाओ डर जाएगी, बाहर निकालो मर जाएगी। तो ये हमें अच्छा लगता था, इस चीज़ को हमने अपने दिमाग में बैठा लिया और इससे हमें आज भी 15-20 साल के बाद भी हमें ये पोएम याद है। तो यही सर बता रहे हैं, जैसे ही किसी माँ बाप को संतान होती है और वह बोलने लायक होती है तो स्वतः वह पोएम उन्हें याद आ जाती है और वह उसे सिखाने लग जाते हैं। ऐसा कभी नहीं हुआ कि माँ बाप पहले बाजार जाकर कविताओं की किताब लेके आए हों और फिर अपने बच्चों को सिखाई हो। इसी जिंदगी के मेथड और हमारे दिमाग के कार्य करने के पैटर्न का उपयोग में लाकर यह याद करने का मेथड बनाया गया है। अब क्योंकि यह हमारा नेचुरल पैटर्न है, इसलिए इसको अपनाना और इसके अनुसार याद करना बहुत आसान और बहुत बेहतर रिजल्ट देने वाला साबित हुआ है। एक और उदाहरण देता हूं, इसको पढ़कर आप बिल्कुल समझ जाएंगे और विश्वास हो जाएगा कि आपको याद नहीं करना है बल्कि इमोशंस को समझकर परफॉर्म करना है। आप याद कीजिए कि सबसे पहले जबरदस्ती आपका, जबरदस्ती आपको क्या याद कराया गया था? का ख ग ए बी सी डी, क ख ग होगा, यहाँ पे लिखा हुआ है ऐसे, का ख ग ए बी सी डी और मैथमेटिक्स का टेबल। आ, लेकिन आज तक हमें पूरी तरह से मैथमेटिक्स के टेबल याद नहीं है। क्यों? क्योंकि जब हमने टेबल याद किया तो उसमें इमोशंस नहीं थे, परफॉर्मेंस का मजा नहीं था, इसलिए आज तक भी पूरी तरह याद नहीं हुई। हाँ, वैसे आप लोगों में से बहुत लोग को याद होगा, मुझे भी याद है, मैं बता रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे सर का कहना भी सही है कि बहुत लोग ऐसे होते हैं जिन्हें याद नहीं होता, कितना भी याद कर रहे हो। हम लोगों को याद इसलिए हुआ क्योंकि हम लोग प्रैक्टिस किए हैं उस पर, पेरेंट्स जो थे वो बार बार उस पर प्रैक्टिस करवाते थे, बार बार उस पर लिखवाते थे, तो इस वजह से मैं दिमाग में बैठ गया। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिन्हें वो याद नहीं होगा टेबल, तो वही बात यहाँ पे सर बता रहे हैं। आश्चर्य की बात तो यह है कि बच्चों की कई कविताओं में कोई मतलब या लॉजिक नहीं होता था, फिर भी याद है और हम सबको याद है। गणित के टेबल के बिना जिंदगी बिल्कुल ही नहीं चल सकती।
लेकिन फिर भी याद नहीं है। इसलिए अब आप पूरे विश्वास के साथ इस बेहतरीन रिजल्ट देने वाले प्रैक्टिस को करें और रिजल्ट देखकर आप स्वयं हैरान रह जाएंगे। इस याद करने के मेथड को फॉलो करेंगे तो आपको आपके सारे डायलॉग बहुत जल्द याद होंगे और बहुत समय तक याद रहेंगे। इस तरह से हमें फिल्म के गाने याद हो जाते हैं, हम आ, हम उन्हें कभी भी याद नहीं करते, गाते हैं, गुनगुनाते हैं और क्योंकि उसमें भावनाएं, इमोशंस होते हैं, आप कनेक्ट हो जाते हैं उस गाने से और इसलिए वह भी सालों साल याद रह जाते हैं। इस मेथड का प्रत्यक्ष प्रमाण है हमारे join films एकेडमी के स्टूडेंट्स। मैंने जब यह प्रैक्टिस अपने स्टूडेंट्स से करवाई तो जादुई परिणाम आए। सभी को 5 से 10 मिनट में 15 से 20 लाइन के डायलॉग याद हो गए और हमेशा के लिए याद हो गए। यहाँ तक कि एकेडमी में होने वाले परफॉर्मेंस डे पर सभी स्टूडेंट्स ने 15-20 डायलॉग एक साथ परफॉर्म किए बगैर रुके, बैक टू बैक। कुछ स्टूडेंट्स ने तो इससे ज़्यादा भी किए। मतलब याद नहीं करना है, ऊपर बताए गए स्टेप्स को फॉलो करना है और परफॉर्म करना स्टार्ट करना है, मन में नहीं बल्कि आवाज़ के साथ, पूरे इमोशन के साथ, और हर बार अपनी परफॉर्मेंस को पिछली परफॉर्मेंस से ज़्यादा समझदारी से बेहतर करते जाना है। आप देखेंगे कि कुछ देर में ही आपका परफॉर्मेंस रेडी हो चुकी है। मज़े की बात कि आ, मज़े की बात यह है कि आपने याद भी नहीं किया, ध्यान रहे याद करने की कोशिश भी की तो याद नहीं होगा। अब इस प्रैक्टिस को करके इस आ, इसे एक बार में करना है, बगैर रुके करना है। अच्छे रिजल्ट के लिए एक बार में करना जरूरी है। यहाँ ना सर बहुत ही अच्छा बात बताए हैं ये, और मैं अपने एक्सपीरियंस से आप लोगों के सामने कुछ शेयर करता हूँ। लाइक मैं भी जब कोई डायलॉग बोलता हूँ ना, कोई भी एक्ट करता हूँ ना, तो जब मैं उसे याद करने की कोशिश करता हूँ ना, बार बार जब उसे मतलब सुनता हूँ, दो बार, तीन बार, चार बार जब किसी का भी सुनता हूँ या फिर कोई डायलॉग लेके पढ़ता हूँ ना और याद करने का कोशिश करता हूँ तो मुझे याद नहीं होता है, ठीक है। मुझे क्या करना होता है ना कि उस डायलॉग को मैं दस बार पढ़ूंगा, ठीक है, दस बार पढ़ा। अब क्या करता हूँ मैं कि उसको एक बार पढ़ लिया, दस बार पढ़ लिया, अब मैं पाँच से दस बार ना उसका उसकी प्रैक्टिस कर लेता हूँ खुद से बोल के। आ, कैमरे के सामने आप कर सकते हो, कैमरा नहीं है मतलब कैमरे में अगर आपको थोड़ा ये लग रहा है कि ज़्यादा स्टोरेज वगैरह फ़ोन का आपका फिल हो सकता है, तो आप क्या करो कि मिरर के सामने चले जाओ अपने घर में, वहाँ जाके सामने में आप डायलॉग बोलो, ठीक है, और पाँच बार बोलो, दस बार बोलो, और एक बात को याद रखो कि हर बार कुछ ना कुछ नया करो। लाइक इस बार अगर तुम कुछ कर रहे हो, ठीक है, तुमको अच्छा नहीं लगा कि नहीं ये चीज़ हमें नहीं करना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे ये सही नहीं है, ये एक्सप्रेशन यहाँ सही है, तो दूसरी बार उसको इंप्रूव करो, वहाँ पे एक अच्छा एक्सप्रेशन लाओ, ठीक है। फिर दूसरी बार लगे कि नहीं यार ये भी सही नहीं है, एक और चांस लेते हैं, ठीक है, तीसरा बार चांस लो, उस बार भी नहीं लगता, चौथा चांस लो, पांचवा चांस लो, जब तक परफेक्शन नहीं आ जाए तब तक चांस लेते रहो। और फिर तुम देखना कि सच में, मैं बता रहा हूं सच में, जैसे ही तुम 10 से 15 बार तुम प्रैक्टिस कर लेते हो ना किसी भी डायलॉग को, और उसके बाद उस डायलॉग को परफॉर्म करते हो ना, लिख के ले लो, सबसे बेहतर परफॉर्मेंस वही आता है। तो चलो फिर आगे बढ़ते हैं। फिर यस, पांचवें स्टेप पर डायलॉग याद करने के लिए आपको पहले ऊपर बताए गए सभी चार स्टेप्स को पूरी तरह से फॉलो करना है। उनका पालन किए बगैर, चार स्टेप्स कहने का मतलब सर का वो है जो हमने पिछले वीडियोस में चारों स्टेप्स बताए ना, ये पांचवा स्टेप है। तो आप लोग अगर न्यू हैं इस वीडियो पे तो जाइए और पीछे का जो भी वीडियो है वो सब भी देख लीजिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। पूरी तरह से फॉलो करना है, उनका पालन किए बगैर आपको अच्छे से याद नहीं हो पाएगा और ना ही आप अच्छे से परफॉर्म कर सकेंगे। जितने भी स्टेप्स बताए गए हैं उनको डायलॉग में ही पेंसिल या पेन से मार्क कर लें, जैसे कि पीछे, पीछे दिए गए उदाहरणों में बताया गया था। हाईलाइट करने के लिए बोला था सर ने, अंडरलाइन कर लो, हाईलाइट कर लो पेंसिल या पेन से, और उस वर्ड्स पे आपको ज़्यादा जोर डालना है, उस वर्ड्स पे ज़्यादा एक्सप्रेशन डालना है। जैसे कि सर ने एग्जाम्पल में बताया था, वो गब्बर सिंह का रोल के बारे में बताया था कि उस डायलॉग को ईजिली वे में भी बोल सकते थे, लेकिन उन्होंने उस डायलॉग पे जोर डाला, अच्छे तरीके से बोला, तो वो डायलॉग आज इतना फेमस डायलॉग बन चुका है। तो यस, चाहे तो अलग से लिखकर भी मार्किंग कर सकते हैं। फिर मार्क किए गए इमोशन के अनुसार और हाईलाइट किए गए शब्द को खास तवज्जो देकर परफॉर्म करते हुए प्रैक्टिस करें और हर बार जहां मार्क किया है वहीं पॉज लें और बोलें, ठीक है। और अब दिए गए प्रैक्टिस मोनोलॉग से फिर से अभ्यास शुरू करेंगे। नीचे दिए गए मोनोलॉग्स को मेल्स और फीमेल्स अपने हिसाब से प्रैक्टिस के लिए बदल के इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक मोनोलॉग है एग्जाम्पल जो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। एक दोस्त अपने दूसरे दोस्त से प्रपोज करने की बात कर रहा है या कर रही है। यार दिल की बात कहना सचमुच में इतना मुश्किल क्यों होता है? इश्क में इंसान इतना कमजोर क्यों हो जाता है? पता है आज वह एकदम मेरे सामने आकर बैठ गया या बैठ गई। आप अपने हिसाब से बोलना, मेल हो तो बैठ गई, फीमेल है तो वो बोलेंगे कि बैठ गया, क्योंकि दूसरे को प्रपोज करना है ना, ठीक है। मेरी आंखें फटी की फटी रह गई, मैं उसको घूरे जा रहा था या घूरे जा रही थी और मेरा दिल धक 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 धक। एक मिनट के लिए लगा जैसे मेरे चारों तरफ वायलिन बज रहा हो। देख आ, देख देख मेरी धड़कन अभी भी कैसे फड़फड़ा रही है। ऐसे इमोशंस के साथ, एक्सप्रेशन के साथ दिखाना है। डर भी बहुत लगा यार, ऐसे कैसे मैं उसको अपने दिल की बात बता पाऊंगा या बता पाऊंगी यार, ठीक है। तो इतना था, इसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। और, और भी इसमें मोनोलॉग्स हैं तो मैं वो दूसरे वीडियो में बताऊंगा क्योंकि ये लंबा वीडियो चला जाएगा। और इसमें आपको बता दूं कि स्टेप वन में आपको क्या करना है इसमें, कि डायलॉग को बोलकर सबसे पहले पढ़ें, ठीक है। स्टेप टू में क्या करना है कि इस डायलॉग में अब क्या-क्या हमें पता करना है, कौन-कौन बोल रहा है, ठीक है, यानी किरदार क्या है, कैरेक्टर क्या है, किससे बोल रहा है, मतलब आपका अपोजिट कैरेक्टर क्या है, आप किससे बोल रहे हो, कहाँ बोल रहा है, कौन सा लोकेशन है, कौन सा जगह है, ये चीज पता करना है। क्यों बोल रहा है, वजह क्या है, रीजन क्या है, ठीक है। जैसे कि इसमें proposal रीजन है कि प्रपोज करना है उसको, इस वजह से बता रहा है मेरे दिल में धक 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 हो रहा है, मैं उसे कैसे अपने दिल की बात बताऊं, ठीक है। और फिर कैसे बोल रहा है, उसका इमोशन क्या होना चाहिए, उसका भाव क्या होना चाहिए, किस इमोशन से बोल रहा है, ये पता करना है हमें।
स्टेप टू था यहाँ तक, दिए गए खाली स्थान से पेंसिल से डिटेल में लिखें, पेंसिल से इसलिए ताकि अगर आपको बाद में उसे बदलना हो तो मिटाकर बदल पाएं। स्टेप थ्री में हमें क्या करना है, इमोशन मार्किंग जो हमने पढ़ा था, ठीक है। तो इमोशन मार्किंग एक्सरसाइज में है कि अब आप दिए गए Monologue में पेंसिल से इमोशन मार्किंग कर लीजिए कि आपके अनुसार कहाँ से कहाँ तक कौन कौन से इमोशंस हैं, ठीक है। जैसे कि आ, मुझे उसके सामने आते ही डर लगा तो थोड़ा सा डर वाला एक्सप्रेशन लाना है, ठीक है। अभी भी देख मेरा दिल इतना धक धक कर रहा है, इस वाले एक्सप्रेशन में थोड़ा दिखाना है कि लाइक कैसे धक धक कर रहा है, मतलब थोड़ा सा दिखाना है, ठीक है। तो ऐसे आपको इमोशनल मार्किंग करना है, ठीक है। अब उसके बाद फिर क्या है, स्टेप फोर में अल्प विराम की मार्किंग करना है। अल्प विराम मतलब पॉज मार्किंग, मतलब कहाँ हम हल्का सा रुक सकते हैं, ठीक है, बीच में, जैसे कॉमा जिसको बोलते हैं कि कुछ भी चीज़ बोलते हुए हल्का रुकना होता है बीच में, ठीक है। तो उसमें बताया था सर ने कि एक स्लैश जो लगाते हैं ऐसे साइन, मैं यहाँ पे स्क्रीन पे दिखा दूंगा, वो स्लैश लगा के भी आप मार्किंग कर सकते हैं। इमोशनल मार्किंग के बाद दिए गए डायलॉग में परफॉर्म करते हुए जहां भी आप पॉज लें वहां स्लैश जो भी मैंने बताया इस प्रकार का मार्क लगा दें, ताकि जब आप स्टेप सिक्स को करें तो स्वतः ही हर बार उसी जगह रुकें। इस प्रकार आपकी सांस और स्पीड दोनों नॉर्मल रहेगी और परफॉर्मेंस भी अच्छी होगी। स्टेप फाइव में हमें क्या करना है, मुख्य शब्द को मार्क करें, हाईलाइट द वर्ड, मतलब कि पॉज मार्किंग के बाद मुख्य शब्द को अंडरलाइन करना है, इस तरह मार्क करें ताकि आप जब स्टेप सिक्स में स्क्रिप्ट को देखते हुए याद करने की प्रैक्टिस करें तो हर बार आप उस खास मार्क किए गए शब्द को शब्द को विशेष तरीके से बोलकर परफॉर्म कर पाएं। स्टेप सिक्स में क्या करना है हमें, बस अब सभी मार्किंग को देखते हुए अपनी सुविधा अनुसार एक या दो लाइंस को पूरे इमोशन के साथ स्क्रिप्ट को देखते हुए परफॉर्म करते जाएं। ध्यान रखें परफॉर्म करना है, याद नहीं करना है। चार से पांच बार जब आप देखकर परफॉर्म करते हैं तो स्क्रिप्ट से नज़र हटाकर परफॉर्म करें और सुनिश्चित करें कि याद हुआ या नहीं। तो यहाँ तक है। अब दूसरा जो Monologue है वो मैं अगले वीडियो में बताऊंगा आपको। तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, कमेंट कीजिए और बताइए कि कैसा लगा वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फिर, तब तक के लिए धन्यवाद।